Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? मैं बहुत अच्छी हूँ, होप करती हूँ आप सब भी बहुत अच्छे होंगे। तो मैं लाई हूँ आज आपके लिए Mutton Ghuiyya की सालन रेसिपी। मटन को घुइया में कैसे बनाते हैं जो बहुत ही टेस्टी और यमी लगता है, तो मैं आपको बता देती हूँ फटाफट से। ये है हमारे सारे इंग्रेडिएंट जो मैंने यहाँ पे इकट्ठा करके रख लिए हैं। मैंने यहाँ पे यूज़ किया है हाफ के जी मटन, जो कि मैंने धुल के अच्छे से साफ़ करके रख लिया है। घुइयाँ भी मैंने अच्छे से धुल के और बीच में एक कट लगा के रख ली है। ये है हमारे रेगुलर मसाले, मिर्चा, धनिया, हल्दी, गरम मसाला और कुछ खड़े मसाले, तेज़ पत्ता, दालचीनी और बड़ी इलायची। ये है दही, अदरक लहसुन का पेस्ट, प्याज का पेस्ट और दो कटे हुए प्याज। तो अब हमें सबसे पहले करना है, एक कुकर ले लेना है। उसमें मैंने डाला है तीन बड़े चम्मच तेल। जब हमारा तेल हो जाएगा गर्म तो हम उसमें ऐड कर देंगे अपने खड़े मसाले। खड़े मसालों की जब हल्की सी स्मेल आने लगेगी तो हम उसमें डाल देंगे कटे हुए प्याज। प्याज को हमें करना है डीप ब्राउन, तो हम इसे चला लेंगे अच्छे से और डीप ब्राउन होने के लिए वेट करेंगे। जैसे ही ये डीप ब्राउन हो जाएंगे हम इसमें ऐड करेंगे अपने चिकन मटन के पीसेस। तो हमने इसे ऐड कर दिया है। अब इन्हें भी हम फटाफट से चला लेंगे जिससे कि ये नीचे से चिपके नहीं, क्योंकि ये बहुत जल्दी चिपकने लगते हैं। तो इसको चला लेंगे। इसका जो थोड़ा सा पानी है मटन का वो भी हम यहीं पे जला लेंगे, इसे भून लेंगे अच्छे से। तो इसका कलर जैसे ही चेंज हो जाएगा, देखिए हो गया चेंज। हम इसमें ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट, प्याज का पेस्ट और इन सभी को अच्छे से मिक्स करके हमें भूनना है। दो मिनट के लिए हम इसमें इसे भूनेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे अपने सभी स्पाइसेस। तो ये हो गए स्पाइसेस ऐड। अब हमें इन्हें दो चार हाथ चला के इसे भी भून लेना है और भून के हमें छोड़ देना है। अब जो हमने घुइयाँ निकाल के रखी थी हम उसे डीप फ्राई कर लेंगे, डीप ब्राउन कर लेंगे। आप चाहें तो घुइयाँ को पहले से ही फ्राई करके रख सकते हैं, मैं बीच में ही कर रही हूँ, आपको दिखाती चल रही हूँ। मैंने फ्राई करी है और डायरेक्ट कुकर में ऐड कर दिया है। आप चाहें तो ये प्रोसेस आप स्टार्टिंग में ही करके रख सकते हैं। तो हमारी घुइयाँ सारी हो गई हैं। अब हमने इसे कुकर में सबको ऐड कर दिया है। अब हम ऐड करेंगे दही। दही ऐड करने के बाद इन सभी को अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है, मीन्स थोड़ा सा और भून लेना है। दही के साथ भी हमें पीसेस को भून लेना है, जिससे कि दही का जो फ्लेवर है, दही का जो काम है, जो दही करेगा वो अपना काम पूरा कर दे। मीन्स दही से एक खटास आएगी, एक अच्छा सा फ्लेवर आएगा और जो भी पीसेस की स्मेल वगैरह है वो सब ख़त्म हो जाएगी। तो हमें धीमी आंच पे इसे अच्छे से भून लेना है।
भूनने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। पानी आप अपने अकॉर्डिंग रखिएगा जितना आपको सालन चाहिए। मीन्स आपको बहुत ज़्यादा चाहिए तो आप उस उस अकॉर्डिंग रख सकते हैं, वरना आप पीसेस गलने के इतना रख सकते हैं। तो ये देखिए इतना पानी मैंने रख दिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक। नमक स्वाद अनुसार ऐड करिएगा, जितना आपका क्वांटिटी है उस अकॉर्डिंग। तो ये हो गया है हमारा नमक भी ऐड। अब हम इन सभी को मिक्स कर देंगे अच्छे से और लगा देंगे कुकर में ढक्कन और इसे गलने के लिए छोड़ देंगे। एक सीटी लेंगे हम हाई फ्लेम पे, उसके बाद मीडियम फ्लेम पर हम इसे 10 से 15 मिनट के लिए रख देंगे। तो चलिए फटाफट से इसे ढक देते हैं और 15 मिनट का वेट कर लेते हैं। तो हो गए हैं 15 मिनट पूरे। चलिए चेक कर लेते हैं जो हमारी घुइयाँ थी और जो मटन के पीसेस हैं वो अच्छे से गल गए हैं या नहीं, या हमें और गलाना पड़ेगा उन्हें रख के। तो चेक कर लेते हैं सबसे पहले घुइयाँ को, ये तो पूरी तरह से गल गई है। अब हम चेक कर लेते हैं कोई एक पीस निकाल के मटन का कि चेक करना है कि वो गला है या नहीं। इसी नाइफ से हम इसे भी चेक कर लेंगे। तो ये भी अच्छे से पूरी तरह से गल चुका है। ये हो गया है हमारा सालन तैयार। अब हम यहाँ पे खुशबू के लिए केवड़ा जल ऐड कर रहे हैं। आपको अगर नहीं पसंद है तो आप स्किप कर सकते हैं और अगर पसंद है तो आप डाल सकते हैं। ये आपके सालन को एक बहुत ही अच्छी खुशबू देगा। तो ये हो गया है हमारा मटन और घुइयाँ का सालन तैयार। कैसी लगी रेसिपी ज़रूर बताइएगा कमेंट करके, और अगली रेसिपी के लिए भी कमेंट ज़रूर करिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye.